हेलो फ्रेंड्स, क्या आपने भी अभी तक केमिस्ट्री का ए भी नहीं पढ़ा है और आप लोगों को बहुत टेंशन हो रही है कि हम केमिस्ट्री का टर्म वन का सिलेबस किस तरह से कंप्लीट करेंगे? तो अब आप लोगों को टेंशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब केमिस्ट्री की जिम्मेदारी मेरी है। मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज़ लॉन्च कर रहा हूँ जिसका नाम है बाबा जी की बूटी सीरीज़। तो इस सीरीज़ में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक को पहले डिटेल में कवर करेंगे, मैं उसे आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद उसी वीडियो में मैं आप लोगों को उस पर्टिकुलर टॉपिक का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा जो कि न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग हो। इसमें आप लोगों को assertion reason based question मिलेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेगा, diagram based question मिलेगा, case study based question मिलेगा और बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन आप लोगों को मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग आज के इस लेक्चर को शुरू करते हैं। आज हम लोग chemical reactions and equation के एक टॉपिक टाइप्स ऑफ रिएक्शन का फर्स्ट रिएक्शन जो कि combination reaction है उसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो आर यू गाइस रेडी? तो चलिए आज के इस वीडियो को फुल एनर्जी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। तो combination reaction होता क्या है? combination reaction हम लोग ऐसे रिएक्शन को बोलते हैं जिसमें दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस आपस में कंबाइन करके एक सिंगल न्यू प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं। जैसे इसका जनरल फॉर्मूला होता है A plus B gives rise to C। मतलब जब सब्सटेंस ए और सब्सटेंस बी आपस में कंबाइन करेंगे तो एक न्यू सिंगल सब्सटेंसेस का फॉर्मेशन करेंगे, वो क्या है, सी। ठीक है, तो चलिए हम लोग combination reaction को नोट डाउन कर लेते हैं। The reaction in which two or more than two substances combine to give a single substance is called combination reaction. तो combination reaction का हम लोगों ने अभी जनरल फार्मूला देखा था, वो क्या था? General formula A plus B gives rise to C। तो चलिए हम लोग combination reaction के कुछ एग्जांपल्स, तो चलिए हम लोग combination reaction के कुछ एग्जांपल्स देखते हैं जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
पहला एग्जाम्पल है C plus O two gives rise to C O two. मतलब जब कार्बन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का। ठीक है, अब हम लोग सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं, magnesium plus oxygen gives rise to magnesium oxide. मतलब जब मैग्नीशियम और ऑक्सीजन आपस में कंबाइन करेगा तो एक सिंगल न्यू प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा, जो कि क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। अभी जो मैं आप लोगों को थर्ड एग्जांपल बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो थर्ड एग्जांपल है reaction of calcium oxide with water. तो चलिए हम लोग इसका chemical reaction लिखते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड का केमिकल फार्मूला क्या होता है, सी ए ओ। तो जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो फॉर्मेशन होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, प्लस यहाँ large amount of heat released होता है। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को कैल्शियम ऑक्साइड का कॉमन नेम भी जानना जरूरी है। कैल्शियम ऑक्साइड का कॉमन नेम क्या होता है, क्विक लाइम। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कॉमन नेम क्या होता है, स्लेक्ड लाइम। स्लेक्ड लाइम को हम लोग लाइम वाटर भी बोलते हैं और कैल्शियम ऑक्साइड को हम लोग लाइम स्टोन भी बोलते हैं। ठीक है, मैं आप लोगों के लिए यहाँ इनका केमिकल नेम भी लिख देता हूँ। सी ए ओ को हम लोग क्या बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, और C A O H whole twice को क्या बोलते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये जो स्लेक्ड लाइम, लाइम वाटर या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जो कि तीनों एक ही चीज़ है, ये किसके लिए यूज होता है, ये यूज होता है वाइट वॉशिंग के लिए, मतलब दीवार को पचोड़ा करने के लिए। ठीक है, तो आप लोगों ने एक चीज़ जरूर ऑब्जर्व किया होगा कि जिस दिन हम लोग वाल में वाइट वॉशिंग करते हैं उस दिन वाल साइन नहीं करता है, लेकिन दो से तीन दिन बाद जब हम लोग उसी वाल को देखते हैं तो वो वाल साइन करता है। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा क्यों होता है, चलिए इसे हम लोग समझते हैं। देखिए, ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है जो कि वाइट वॉशिंग के लिए यूज किया जाता है, ये क्या करता है, जो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है कार्बन डाइऑक्साइड उसके साथ रिएक्ट करता है और किस चीज़ का फॉर्मेशन कर देता है, कैल्शियम कार्बोनेट का प्लस वाटर का। तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो एक तरह का प्रिसिपिटेशन है जो किस कलर का होता है, वाइट कलर का होता है। या हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि इसका अपीयरेंस कैसा होता है, वाइट अपीयरेंस होता है। ठीक है, तो सी ए सी ओ थ्री का केमिकल नेम क्या होता है, आप लोग इसे याद रखिएगा, कैल्शियम कार्बोनेट।
यहाँ पे आप लोगों को एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट जानना है, वो यह है कि जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये सेम केमिकल फार्मूला मार्बल का भी होता है। तो आप लोगों से एमसीक्यू में ये पूछा जा सकता है कि मार्बल का केमिकल फार्मूला क्या होता है, ठीक है। तो चलिए अभी तक हम लोगों ने जो कुछ भी पढ़ा उसे रिवाइज कर लेते हैं, फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि combination reaction क्या होता है। तो combination reaction हम लोग ऐसे रिएक्शन को बोलते हैं जिसमें दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस आपस में कंबाइन करके एक सिंगल सब्सटेंसेस का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। इसका हम लोगों ने जनरल फॉर्मूला देखा, A plus B gives rise to C, और इसका हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल देखा। पहला एग्जांपल था C plus O two gives rise to C O two, मतलब जब कार्बन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है। इसको आप लोग जनरल फॉर्मूला से कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ ए की जगह हम लोग क्या लिख देंगे, सी मतलब कार्बन, और बी की जगह ऑक्सीजन। तो जब कार्बन और ऑक्सीजन कंबाइन करेगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है। और हम लोगों ने सेकंड एग्जाम्पल देखा, मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड का। और थर्ड और इंपॉर्टेंट रिएक्शन था reaction of calcium oxide with water, मतलब जब कैल्शियम ऑक्साइड, जिसका कि कॉमन नेम होता है क्विक लाइम, और इसको हम लोग लाइम स्टोन भी बोलते हैं, इसका केमिकल नेम क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड, ये जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, C A O H whole twice का, जिसका कॉमन नेम क्या होता है, स्लेक्ड लाइम, और इसको हम लोग लाइम वाटर भी बोलते हैं। और यहाँ large amount of heat release होता है। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जिस रिएक्शन में हीट रिलीज होता है उसे क्या कहते हैं, आप लोग थोड़ा वेट करिए। फिर मैंने आप लोगों को बताया था कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है वो व्हाइट वॉशिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। लेकिन जिस दिन हम लोग वॉल को व्हाइट वॉशिंग करते हैं उस दिन वॉल साइन नहीं करता है, वो दो से तीन दिन के बाद साइन करता है। ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है उसका भी रीजन मैंने आप लोगों को बताया कि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट कर जाता है और किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, कैल्शियम कार्बोनेट का। कैल्शियम कार्बोनेट एक तरह का प्रिसिपिटेशन है जो कि किस तरह का होता है, व्हाइट अपीयरेंस का होता है, और यहाँ वाटर भी फॉर्म्ड होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। फिर मैंने आप लोगों को एक नोट बताया कि जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो मार्बल का भी केमिकल फार्मूला होता है, ये आप लोगों से एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग जो हमारे पास क्वेश्चन था कि व्हाइट वॉशिंग के दो से तीन दिन के बाद ही वॉल क्यों साइन करता है, इसका आंसर नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये आप लोगों को एग्जाम में वन मार्क्स के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो एक्चुअली क्या होता है, जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड रहता है वो रिएक्ट करता है एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड से और thin layer of calcium carbonate का फॉर्मेशन कर देता है, जो कि किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, shining of white washed surface के लिए, ठीक है। और आप लोग इसका chemical reaction भी नीचे लिख लीजिएगा। इसका chemical reaction क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब रिएक्ट करता है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, कैल्शियम कार्बोनेट का, और यहाँ पे वाटर का ही फॉर्मेशन होता है। और ये जो अपीयरेंस कैसा होता है, वाइट अपीयरेंस, और यही रिस्पॉन्सिबल होता है व्हाइट वाश सरफेस के शाइनिंग के लिए, ठीक है। अब मैं आप लोगों को इस रिएक्शन का कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज देना चाहता हूँ, जिससे कि एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा गया, जैसे कि आप लोगों को पता है एग्जाम में डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन वगैरह भी आने वाला है, तो उससे आप लोगों को सॉल्व करने में आसानी होगी। तो एक्सपेरिमेंट वन पहले हम लोग समझते हैं।
यहाँ पे हमारे पास एक बीकर है और इसमें हमारे पास वाटर फिल किया हुआ है। ये क्या है? वाटर। और इसमें फिर हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड ऐड करेंगे, तो यह है कैल्शियम ऑक्साइड। तो आप लोगों को इस एक्सपेरिमेंट का ऑब्जर्वेशन बताना है। तो आप लोग इस एक्सपेरिमेंट को घर में भी कर सकते हैं, बस आप लोगों को बाजार से कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि लाइम स्टोन खरीद के आना होगा, जो कि घर में पेंट के लिए यूज़ होता है। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोगों को इसका ऑब्जर्वेशन बता देता हूँ। पहला ऑब्जर्वेशन हम लोग को देखने को मिलेगा, जैसे ही हम लोग वाटर में कैल्शियम ऑक्साइड डालेंगे तो यहाँ सिंग साउंड प्रोड्यूस होगा, फुस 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 ऐसा साउंड यहाँ निकलेगा। और दूसरा ऑब्जर्वेशन हम लोग को यह देखने को मिलेगा कि अगर हम लोग इस बीकर के सामने अपने हाथ को लाएंगे, हम लोगों को यह बीकर गर्म महसूस होगा। तो सेकेंड ऑब्जर्वेशन क्या हो जाएगा, बीकर बिकेम हॉट। और थर्ड ऑब्जर्वेशन हम लोग को देखने को मिलेगा कि यहाँ फॉर्मेशन होगा, फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, या हम लोग बोल सकते हैं फॉर्मेशन ऑफ स्लेक्ड लाइम। ठीक है, आई होप आप लोग को एक्सपेरिमेंट वन से रिलेटेड ऑब्जर्वेशन समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम लोग सेकंड एक्सपेरिमेंट की ओर मूव ऑन करते हैं। सपोज करिए हमारे पास एक टेस्ट ट्यूब है और इसमें स्लेक्ड लाइम प्रेजेंट है, स्लेक्ड लाइम जिसका केमिकल फार्मूला क्या होता है, C A O H whole twice, और इसे हम लोग लाइम वाटर भी बोलते हैं, लाइम वाटर। ठीक है, और यहाँ पे अब मेरे पास दूसरा टेस्ट ट्यूब प्रेजेंट है और इसमें भरा हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड। अब हम लोगों को क्या करना है, जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ प्रेजेंट है उसको फर्स्ट वाले टेस्ट ट्यूब में डालना है। तो यहाँ से हम लोगों ने पाइप लगा दिया और इसे फर्स्ट वाले टेस्ट ट्यूब में डाल रहे हैं। तब हम लोगों को बताना है कि हम लोगों को यहाँ क्या ऑब्जर्वेशन देखने को मिलेगा। तो हम लोगों को पता है जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तो किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है, कैल्शियम कार्बोनेट का, जिसका अपीयरेंस कैसा होता है, वाइट, और ये एक तरह का पीपीटी है और प्लस यहाँ क्या निकलता है, वाटर। ठीक है, तो पहला ऑब्जर्वेशन क्या हो जाएगा, पहला ऑब्जर्वेशन हो जाएगा कि हम लोगों को यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट देखने को मिलेगा। कैसे हम लोगों को पता चलेगा कि कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्म हो रहा है, हम लोगों को वाइट पीपीटी नजर आएगा। तो पहला ऑब्जर्वेशन तो ये हो गया कि हम लोगों को यहाँ वाइट पीपीटी नजर आने लगेगा। ठीक है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आ जाता है कि क्या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस को प्रिडिक्ट करने में हेल्पफुल होता है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, यस होता है। क्यों? सपोज करिए कि किसी भी एक्सपेरिमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है, ठीक है, तो अगर उस कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो किस चीज़ का फॉर्मेशन हो जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन होगा। ये हम लोग को कैसे पता चलेगा, क्योंकि जो लाइम वाटर है उसका अपीयरेंस कैसा हो जाएगा, मिल्की हो जाएगा। तो हम लोग को क्या पता चलेगा कि पर्टिकुलरली उस एक्सपेरिमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज हो रहा है। अब सपोज करिए सेकंड केस हमारे पास क्या बनता है कि कोई एक्सपेरिमेंट है जिसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, आई रिपीट नहीं हो रहा है, तो जो वहाँ से गैस प्रोड्यूस हो रहा है उसको हम लोग जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो कुछ होगा नहीं। जब यहाँ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिलेगा तो कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन नहीं होगा, जिससे लाइम वाटर का कलर मिल्की नहीं होगा। तो हम लोग क्या बोलेंगे कि जो एक पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट है उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज नहीं हो रहा है, ठीक है। दोनों केस आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जिस किसी भी एक्सपेरिमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड उसके साथ रिएक्ट करके कैल्शियम कार्बोनेट बना देगा, और जिस किसी भी एक्सपेरिमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज नहीं होगा उससे कार्बन डाइऑक्साइड अनरिएक्टिव रहेगा, उससे रिएक्ट नहीं करेगा, ठीक है। अब हम लोगों को थोड़ा कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में पढ़ना है, जिसका केमिकल फार्मूला क्या होता है, सी एस सी ओ थ्री। तो इसमें बस हम लोग को एक पॉइंट पढ़ना है कि जब कैल्शियम कार्बोनेट मतलब C S C O three acid के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या होगा। इसमें भी हम लोग को कौन कौन सा एसिड पढ़ना है, एच सी एल और एच टू एस ओ फोर, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि जब कैल्शियम कार्बोनेट एच सी एल और एच टू एस ओ फोर से रिएक्ट करेगा तो क्या होगा। तो फर्स्ट केस में हम लोग देखेंगे एच सी एल का। तो जब कैल्शियम कार्बोनेट एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, यहाँ फॉर्मेशन होगा C S C L two calcium chloride plus water plus carbon dioxide gas, ठीक है। अब हम लोग सेकेंड देखने वाले हैं कैल्शियम कार्बोनेट का reaction H two S O four के साथ। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ भी दो चीज़ सेम रहेगा, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगा ही निकलेगा, H two O plus C O two. अब यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बच जाएगा आप लोग का सी ए एस ओ फोर। तो यहाँ पे किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, calcium sulphate C A S O four का, ठीक है। यहाँ मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, अगर हम लोग इस दोनों रिएक्शन में एसिड का अमाउंट एक्सेस में कर देंगे, मतलब हम लोग एक्सेस में एच सी एल लेंगे और एक्सेस अमाउंट में एच टू एस ओ फोर लेंगे तो क्या होगा, तो जाहिर सा बात है एक्सेस अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगा, ठीक है। हाइड्रोक्साइड को excess amount of carbon dioxide के साथ रिएक्ट कराएंगे, ये एक्सेस में याद रखिए, तो क्या होगा। तो जब एक्सेस अमाउंट में नहीं होता था तब क्या होता था उसका केस मुझे बताइए। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड में नहीं होता तो किस चीज़ का फॉर्मेशन होता था, कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर। इसका कैसा अपीयरेंस होता था, मिल्की अपीयरेंस। बट अगर हम लोग इसे एक्सेस में ले लेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे जो आप लोगों को सी एस सी ओ थ्री दिख रहा है इसका फॉर्मेशन नहीं होगा, नॉट फॉर्म्ड। इसके जगह किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, यहाँ फॉर्मेशन होगा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का, जिसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, सी ए एच सी ओ थ्री और यहाँ पे होल ट्वाइस, ठीक है। तो चलिए मैं इसको आप लोगों को एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। तो जब हम लोग excess amount of carbon dioxide लेंगे तो यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्मेशन होने के बजाय किस चीज़ का फॉर्मेशन हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का हो जाएगा, जिसके कारण ये जो मिल्की अपीयरेंस है वो डिसअपेयर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग नोट डाउन कर लेते हैं। When excess amount of carbon dioxide is passed through C A C O three calcium carbonate, the milkiness disappear and a new compound is formed which is soluble in water. और उस न्यू कंपाउंड का नाम क्या है? कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तो क्या होता है जब excess amount of carbon dioxide pass किया जाता है कैल्शियम कार्बोनेट में, तो जो कैल्शियम कार्बोनेट का मिल्कनेस रहता है वो डिसअपेयर हो जाता है, गायब हो जाता है और एक न्यू कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और ये सोल्यूबल होता है वाटर में, इसलिए हम लोगों को मिल्कनेस नजर नहीं आता है। ठीक है, हम लोगों को combination reaction का एक लास्ट कॉन्सेप्ट पढ़ना है और वो है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। हम लोगों ने देखा था जब कैल्शियम ऑक्साइड रिएक्ट कर रहा था वाटर के साथ तो यहाँ फॉर्मेशन हो रहा था कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, प्लस हीट रिलीज्ड हो रहा था। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन हम लोग ऐसे रिएक्शन को बोलते हैं जिसमें large amount of heat released होता है। तो इसको हम लोग किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं? The reaction in which large amount of heat is released is called exothermic reaction. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों का कॉन्सेप्ट खत्म होता है। तो चलिए अब हम लोग combination reaction के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और ऐसे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे जिसके एग्जाम में आने का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। ठीक है, तो फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन है assertion and reason type question. तो इसमें बेसिकली हम लोगों को क्या करना होता है, इसमें एक assertion स्टेटमेंट दिया हुआ होता है और एक रीजन स्टेटमेंट दिया हुआ होता है और हम लोगों के पास चार ऑप्शन होता है, उसमें से हम लोगों को एक करेक्ट ऑप्शन चूज करना होता है। तो पहला करेक्ट ऑप्शन होता है बोथ, यहाँ कैपिटल ए का मतलब assertion है और कैपिटल आर का मतलब रीजन है। तो फर्स्ट ऑप्शन है both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion. मतलब assertion स्टेटमेंट और रीजन स्टेटमेंट दोनों ही करेक्ट हैं और ये जो रीजन स्टेटमेंट है वो assertion स्टेटमेंट का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। सेकेंड ऑप्शन होता है both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. मतलब assertion स्टेटमेंट और रीजन स्टेटमेंट दोनों ही ट्रू हैं बट जो हमारा रीजन स्टेटमेंट है वो assertion को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। सी ऑप्शन है हमारा assertion is true but reason is false. मतलब assertion स्टेटमेंट तो करेक्ट है लेकिन रीजन हमारा गलत है। डी ऑप्शन है assertion is false but reason is true. मतलब assertion स्टेटमेंट गलत है और रीजन स्टेटमेंट ट्रू है। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का assertion स्टेटमेंट है carbon dioxide turn slaked lime milky. तो assertion स्टेटमेंट हम लोगों से क्या बोल रहा है कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड रहता है वो स्लेक्ड लाइम यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को मिल्की अपीयरेंस में कन्वर्ट कर देता है।
मिल्की अपीयरेंस में कन्वर्ट कर देता है मतलब क्या करता है, मतलब जब कार्बन डाइऑक्साइड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट करता है तो किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन होता है, जि-, जिसका अपीयरेंस किस तरह का होता है, मिल्की अपीयरेंस होता है। तो assertion स्टेटमेंट तो हम लोग का करेक्ट है। तो हम लोग चलिए रीजन स्टेटमेंट देखते हैं। रीजन स्टेटमेंट है quick lime react with water vigorously to produce slaked lime and large amount of heat. मतलब क्विक लाइम वाटर के साथ बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है और क्या प्रोड्यूस करता है, स्लेक्ड लाइम और large amount of heat produce होता है। तो हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा था कि कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि क्विक लाइम रिएक्ट करता है वाटर के साथ और ये फॉर्मेशन करता है स्लेक्ड लाइम यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, और इसमें से large amount of heat release होता है। तो यहाँ से हम लोग को यह पता चल रहा है कि हमारा रीजन स्टेटमेंट भी करेक्ट है। बट क्या रीजन assertion का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है? नहीं, रीजन ये तो एक्सप्लेन नहीं ना कर रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड क्यों स्लेक्ड लाइम को मिल्की अपीयरेंस में कन्वर्ट कर देता है। इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यह हमारा बी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्यों? देखिए यहाँ बी ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. मतलब assertion स्टेटमेंट और रीजन स्टेटमेंट तो ट्रू है, बट ये जो रीजन है वो assertion का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, B. Second type of question है case study based question. इसमें आप लोगों को सिचुएशंस दिया हुआ रहेगा और उससे रिलेटेड आप लोगों को आंसर देना होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का ए पार्ट है solution of substance X is used for testing carbon dioxide, write the equation of the reaction of X with carbon dioxide. मतलब यहाँ हम लोगों से बोला जा रहा है कि एक सब्सटेंस है एक्स जिसका सॉल्यूशन यूज्ड होता है कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस को टेस्ट करने के लिए। तो हम लोगों से पूछा जा रहा है कि write the equation of the reaction of X with carbon dioxide, मतलब एक्स का रिएक्शन हम लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ लिखना है। तो सबसे पहले तो हम लोगों को बताना पड़ेगा कि एक्स क्या है। तो हम लोगों ने अभी पढ़ा था कि जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट करता है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो ये फॉर्मेशन करता है कैल्शियम कार्बोनेट का, जिसका अपीयरेंस कैसा होता है, मिल्की अपीयरेंस होता है। तो अगर किसी भी chemical reaction में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है और उस कार्बन डाइऑक्साइड से अगर हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्शन करा दें तो उसमें से कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन होना चाहिए जिसका अपीयरेंस होता है मिल्की। और अगर उस रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज नहीं हो रहा है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट नहीं कर पाएगा और सी एस सी ओ थ्री का फॉर्मेशन नहीं होगा, जिससे मिल्की अपीयरेंस हम लोग को नज़र नहीं आएगा। तो आप लोग मुझे यहाँ बताइए कि एक्स कौन है, तो एक्स हमारा क्या हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो पहला का हमारा आंसर ये हो जाएगा।
आप लोग हमेशा ध्यान दीजिएगा, जब भी आप लोगों को केमिकल इक्वेशन लिखने बोलेगा तो उसे बैलेंस जरूर करिएगा। और मैं यहाँ एक चीज़ भूल गया हूँ कि सी एस सी ओ थ्री तो फॉर्म होता है, प्लस यहाँ एच टू ओ भी फॉर्म होता है, ठीक है। चलिए हम लोग बी पार्ट सॉल्व करते हैं। बी पार्ट है how is X is obtained, write chemical equation. हम लोगों से पूछा जा रहा है कि एक्स को किस तरह से बनाया जाता है या किस तरह से वो ऑब्टेन्ड होता है। तो सबसे पहले तो हम लोग को पता करना होगा कि एक्स क्या है। तो एक्स क्या था, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन किस तरह से होता है, जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो फॉर्मेशन होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है। और यहाँ हम लोग को chemical reaction भी लिखने बोला गया है, तो हम लोगों ने chemical reaction भी लिख लिया है। तो आप लोगों को इसमें वर्ड में भी लिखना पड़ेगा, when calcium oxide react with water calcium hydroxide is formed, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम लोग सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in experiment solid calcium oxide was taken in a container and water was added slowly to it. मतलब यहाँ हम लोगों से बोला जा रहा है कि एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें कंटेनर लिया गया और कंटेनर में सॉलिड कैल्शियम ऑक्साइड लिया गया। ये क्या है हमारा कैल्शियम ऑक्साइड, और इसमें वाटर स्लोली ऐड किया गया, ये है हमारा वाटर। तो चलिए हम लोग फर्स्ट इस क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। तो फर्स्ट पार्ट है state two observation made in it. हम लोगों से पूछा जा रहा है कि इसमें हम लोगों को क्या ऑब्जर्वेशन देखने को मिलेगा। तो हम लोगों को पता है जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो क्या होता है, जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो हिजिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। ये हो गया हमारा पहला ऑब्जर्वेशन। और दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या हो जाएगा कि यह जो मिक्सचर है कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर का, वो बॉइलिंग होना स्टार्ट हो जाएगा, start boiling and lime water. Lime water का दूसरा नाम क्या है, स्लेक्ड लाइम इज फॉर्म्ड। तो दो ऑब्जर्वेशन क्या क्या हम लोग को देखने को मिलता है, एक तो हिजिंग साउंड प्रोड्यूस होता है और दूसरा जो ये जो मिक्सचर है वो स्टार्ट हो जाता है बॉइलिंग। और सेकंड ऑब्जर्वेशन यह है कि ये जो मिक्सचर है उसका बॉइलिंग स्टार्ट हो जाता है और फाइनली लाइम वाटर का फॉर्मेशन होता है। क्वेश्चन का बी पार्ट देखते हैं। बी पार्ट है write the name and chemical formula of product form. इस एक्सपेरिमेंट में जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा उसका हम लोगों को नेम और केमिकल फार्मूला लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग चलिए रिएक्शन लिख लेते हैं ताकि हम लोग को पता चले कि क्या फॉर्म्ड होगा। तो जब कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो फॉर्म्ड होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो नेम क्या हो जाएगा यहाँ पे, नेम हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और केमिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, C A O H whole twice. तो आई होप आप लोगों को सेकंड क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग थर्ड क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है a solution of substance Y is used for white washing, what is substance Y. एक सब्सटेंस है वाई जिसका सॉल्यूशन यूज्ड होता है वाइट वॉशिंग के लिए। तो हम लोगों को बताना है कि यह सब्सटेंस वाई क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, वाई है हमारा कैल्शियम hydroxide. Calcium hydroxide का कॉमन नेम क्या होता है? स्लेक्ड लाइम। चलिए हम लोग सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट है state the chemical reaction of Y with carbon dioxide. हम लोगों को वाई यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का chemical reaction लिखना है किसके साथ? कार्बन डाइऑक्साइड के साथ। तो चलिए लिख देते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब रिएक्ट करता है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो फॉर्मेशन करता है C A C O three calcium carbonate का, जिसका अपीयरेंस कैसा होता है? मिल्की अपीयरेंस होता है और यहाँ प्लस वाटर फॉर्म्ड होता है। तो आई होप आप लोगों को थर्ड क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब हम लोग फोर्थ क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है substance X having chemical formula similar to marble. मतलब एक सब्सटेंस है एक्स जिसका की केमिकल फार्मूला मार्बल के केमिकल फार्मूला के सिमिलर होता है। आप लोगों को यहीं से पता चल गया होगा कि एक्स क्या है, लेकिन आगे भी दिया हुआ है, समझ पढ़ लीजिए। And it is responsible for the shining of white washing wall, और जिस वॉल में वाइट वॉशिंग किया हुआ होता है उसके शाइनिंग के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। अब तो आप लोगों का आंसर और भी कंफर्म हो गया होगा। तो इसका फर्स्ट पार्ट है व्हाट इज एक्स। तो आप लोग मुझे बताइए यहाँ एक्स क्या होगा। यहाँ एक्स हो जाएगा हमारा C A C O three calcium carbonate. Calcium carbonate यानी कि सी ए सी ओ थ्री ही किसका केमिकल फार्मूला होता है? मार्बल का भी केमिकल फार्मूला होता है, और कैल्शियम कार्बोनेट ही रिस्पॉन्सिबल होता है व्हाइट वॉशिंग वॉल का शाइनी सरफेस के लिए। ठीक है, सेकंड पार्ट है how is X is obtained, write chemical equation. हम लोग को बताना है कि ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो किस तरह से ऑब्टेन्ड होता है। तो सिंपल है, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्ट करता है तो ये thin layer of calcium carbonate का फॉर्मेशन करता है, और यही किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? Shining of white washing wall के लिए। तो आई होप आप लोगों को फोर्थ क्वेश्चन भी इजीली समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम लोग केस बेस्ड के लास्ट क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन एक लेवल अप वाला थोड़ा क्वेश्चन है, इसे ध्यान से आप लोग सॉल्व करिएगा। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एच सी एल एसिड मतलब hydrochloric acid was added to a solid X kept in a test tube. मतलब हमारे पास एक टेस्ट ट्यूब है, इसमें एक सब्सटेंसेस है एक्स, और ये एक्स क्या है वो हमें नहीं पता, और इसमें स्लोली एसिड ऐड किया जा रहा है। ठीक है, तो जब इसमें एसिड ऐड किया जा रहा है तो a colourless and odourless gas Y was evolve. तो यहाँ से एक गैस इवॉल्व हो रहा है, वो गैस क्या है? वाई। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं, this gas passed in a solution of Z which turn milky. मतलब ये जो गैस निकल रहा है वाई, इसको हम लोग एक सॉल्यूशन है जेड का उससे पास करते हैं तो हम लोगों को मिल्की अपीयरेंस दिखेगा। ठीक है, तो आई होप क्वेश्चन आप लोग को समझ में आया होगा। मैं फिर से एक बार बता देता हूँ क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि हमारे पास एक बीकर है जिसमें कि एक सॉलिड सब्सटेंस है एक्स और उसमें स्लोली हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब एच सी एल ऐड किया जा रहा है। तो उसमें से एक कलरलेस और ऑर्डरलेस गैस निकल रहा है जो कि है वाई, और जब हम लोग इस गैस वाई को जेड के सॉल्यूशन से पास करेंगे तो हम लोगों को एक मिल्की अपीयरेंस देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग इसका माइंड मैप पहले बनाते हैं। हमारे पास क्या है, एक सॉलिड सब्सटेंस है एक्स, जब यह रिएक्ट कर रहा है एच सी एल के साथ तो किस चीज़ का फॉर्मेशन हो रहा है, a colourless and odourless gas Y, यहाँ से वाई निकल रहा है जो कि कैसा है, कलरलेस और ऑर्डरलेस। और जब हम लोग ये गैस को पास करेंगे जेड के सॉल्यूशन से तो हम लोगों को मिल्की अपीयरेंस देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों से पूछा गया है identify X Y and Z. तो हम लोगों को यहाँ एक्स वाई और जेड बताना है। तो सबसे पहले तो हम लोगों को जानना होगा कि एक्स क्या है और एक्स जब एच सी एल से रिएक्ट करेगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा। इसको हम लोग दो तरह से सॉल्व कर सकते हैं, या तो हम लोग आगे से सॉल्व कर सकते हैं या पीछे से। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को आगे से सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो मैंने आप लोगों को बताया था एक्स जो कि सी ए सी ओ थ्री जब एच सी एल से रिएक्ट करता है तो यहाँ किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, यहाँ फॉर्मेशन होता है C A C L two plus H two O plus C O two. यहाँ देखिए क्या बोला गया है, जब एक्स एच सी एल से रिएक्ट करेगा तो एक गैस रिलीज होगा। तो इनमें से, इन तीनों में से गैस कौन है, इन तीनों में से गैस है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि कैसा है, ऑर्डरलेस और कलरलेस। तो वाई तो हम लोग को पता चल गया, वाई हमारा क्या हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड, एक्स क्या हो जाएगा, सी ए सी ओ थ्री। और अब हम लोग से पूछा गया है कि जब वाई को हम लोग जेड के सॉल्यूशन से पास करेंगे तो हम लोग को मिल्की अपीयरेंस देखने को मिलेगा। तो वाई हमारा क्या है, सी ओ टू। तो सी ओ टू किससे रिएक्ट करेगा तो हम लोग को मिल्की अपीयरेंस देखने को मिलेगा। तो सी ओ टू जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा तो फॉर्मेशन होगा कैल्शियम कार्बोनेट का, जिसका अपीयरेंस कैसा होता है, मिल्की। ठीक है, तो हमारा एक्स क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट, वाई हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड और जेड हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब देखिए हम लोग इसको बैकवर्ड तरह से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ हम लोग को दिया गया था मिल्की अपीयरेंस, तो सबसे पहले हम लोग को बताना होगा कि मिल्की अपीयरेंस किसका होता है, सी ए सी ओ थ्री का होता है मिल्की अपीयरेंस। और यहाँ एक गैस तो हम लोग को पहले ही बताया गया है वाई, तो गैस क्या होना चाहिए, सी ओ टू किससे रिएक्ट करेगा तो सी ए सी ओ थ्री का फॉर्मेशन होगा, तो रिएक्ट करेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ तो सी ए सी ओ थ्री का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब यहाँ एसिड बोल रहा है, तो मैंने आप लोगों को बताया था एक ही एसिड का रिएक्शन इस combination reaction वो क्या था, वो था कि जब C S C O three H C L से रिएक्ट करेगा तो हम लोग को क्या मिलेगा, C S C L two plus H two O plus C O two. तो हम लोग इसे इस तरह से भी सॉल्व कर सकते थे। सेकंड क्वेश्चन हम लोग से बोल रहा है also write what will happen if Y is passed in Z in excess. तो वाई हमारा क्या था, वाई था हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और जेड हमारा क्या था, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड।
तो हम लोगों से पूछा जा रहा है कि जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में excess amount of C O two pass किया जाएगा तो क्या होगा। तो जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड पास किया जा रहा था तो यहाँ फॉर्मेशन हो रहा था C A C O three calcium carbonate का, जिसका अपीयरेंस कैसा होता है, मिल्की। तो अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट बढ़ा देंगे, एक्सेस अमाउंट में सप्लाई करेंगे, तो ये जो मिल्की अपीयरेंस है वो क्या हो जाएगा, डिसअपेयर हो जाएगा। तो इसका आंसर हम लोग किस तरह से लिख सकते हैं, milkiness disappear due to excess supply of carbon dioxide because formation of calcium hydrogen carbonate take place which is soluble in water. So I hope आप लोगों को फिफ्थ क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि है multiple choice question. First question है when carbon dioxide is pass through the slaked lime, option A है calcium hydroxide is formed, option B है white PPT of calcium oxide is formed, option C है white PPT is formed and option D है नन ऑफ दिस। तो जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में से स्लेक्ड लाइम बोले तो कार्बन डाइऑक्साइड पास किया जाता है तो फॉर्मेशन होता है कैल्शियम कार्बोनेट का, जो कि जिसका अपीयरेंस कैसा होता है, मिल्की, और ये क्या है, वाइट कलर का पीपीटी प्रेसिपिटेशन। तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा C, white precipitation is formed. Question 2 है the substance used for white washing, option A है कैल्शियम ऑक्साइड, ऑप्शन बी है कैल्शियम कार्बोनेट, ऑप्शन सी है calcium hydroxide and option D है क्विक लाइम। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option C calcium hydroxide. Third question है the reaction in which heat is release is called, option A है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ऑप्शन बी है एंडोथर्मिक रिएक्शन, ऑप्शन सी है redox reaction and option D है combination reaction. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option A exothermic reaction. Question 4 है the chemical formula for marble is, option A है सी ए ओ, ऑप्शन बी है C A O H whole twice, option C है C A C O three and option D है सी यू एस ओ फोर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option C C A C O three. I hope आप लोगों को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सारे समझ में आ गए होंगे। Next type of question practice करने वाले हैं जो कि है diagram based question. तो चलिए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Observe the figure and answer the following question. सबसे पहले हम लोग को इस डायग्राम को ऑब्जर्व करना है और दिए गए क्वेश्चन के आंसर देना है। तो इस डायग्राम को देखिए, यहाँ पे एक बीकर है जिसमें वाटर लिया गया है और इसमें कुछ क्विक लाइम ऐड किया गया है। तो ऑप्शन ए है which compound will be produced through this experiment, इस एक्सपेरिमेंट में कौन सा कंपाउंड प्रोड्यूस होगा। तो चलिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं। जब क्विक लाइम बोले तो कैल्शियम ऑक्साइड रिएक्ट करेगा वाटर के साथ, तो यहाँ किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसका कॉमन नेम क्या होता है, स्लेक्ड लाइम।
तो ए पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा? स्लेक्ड लाइम। चलिए हम लोग बी पार्ट सॉल्व करते हैं। इज दिस रिएक्शन एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक रिएक्शन? तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है? ऐसा रिएक्शन जिसमें हीट रिलीज होता है। और एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है? एंडोथर्मिक रिएक्शन ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें हम लोग हीट सप्लाई करते हैं। तो हम लोगों ने देखा था जब ये रिएक्शन होता है calcium oxide plus H two O, तो ये किस चीज़ का फॉर्मेशन करता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और यहाँ हीट रिलीज्ड होता है, इसलिए किस टाइप का रिएक्शन है? इसीलिए ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। आई होप आप लोगों का combination reaction का सारा कॉन्सेप्ट और सारा क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। आप लोगों को और भी जो टॉपिक है उसका वीडियो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट जिसका नाम है बाबा जी की बूटी सीरीज उसमें मिल जाएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, समझ आया होगा और अगर आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और आगे का भी टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और अपने लाइफ को बिना किसी स्ट्रेस के एंजॉय करते रहें।